ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है AROGYA में। और वैद्य जी, अब देखते हैं हमारी टीम ने आपके कौन से पेशेंट से बात किया, ये जानते हैं कौन है।
जी।
मैं डिगेंद्र सिंह, ग्राम सितपुरी, पोस्ट अफजलगढ़, जिला बिजनौर का रहने वाला हूँ। हमारी बीवी राजकुमारी, जिनके घुटनों में काफ़ी दर्द रहता था, काफ़ी दर्द था, उनसे उठा बैठा भी नहीं जाता था, घर का काम काज भी नहीं होता था। हमारे पास के वैद्य जी के पास आए, उन्हें सही होने पे उन्होंने हमें बताया कि डॉक्टर साहब के यहाँ दिखाओ। जब हमने वैद्य जी के यहाँ दिखाया तो हम यहाँ आए तो बीवी बड़ी मुश्किल से लाए उन्हें यहाँ। उसके बाद फिर वो चार पाँच महीने इलाज चला। उसके बाद आज वो अपने पैरों से दवाई लेने आई और आज वो बिल्कुल स्वस्थ हैं। वैद्य जी का धन्यवाद।
बिजनौर से दिगेंद्र सिंह जी, इनकी वाइफ को घुटनों में इतना ज़्यादा दर्द होता था कि उनसे टॉलरेट नहीं हो पाता था, तो क्या कारण था और क्या Treatment आपने इनको दिया?
ऋचा जी, अक्सर लेडीज़ को मेनोपॉज के टाइम ये बीमारी बहुत तेज़ी से बढ़ती है और आज के समय में तो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। उसका एक कारण दूध का ना सेवन करना है। और पहले लोग धूप में बैठते थे, अब तो ये चीज़ ख़त्म हो गई। धूप में ना बैठने के कारण हमारे शरीर के अंदर विटामिन डी की कमी होने लगी। दूसरा, कई बार कोई चोट लग जाए तब भी इस प्रकार की दिक्कत होती है। और मुख्य कारण इस बीमारी का है कब्ज़। जिन लोगों को कब्ज़ ज़्यादा रहती है और पेट में मल सड़ने लगता है, तब उसका रस दूषित हो जाता है, पाचक रस। तो वह दूषित पाचक रस हमारे रक्त के साथ मिलकर जॉइंट्स में डिपॉजिट होने लगता है, तब इस प्रकार की दिक्कत बनती है गठिया की। और जॉइंट्स में दर्द, सूजन बहुत ज़्यादा होने के कारण आदमी चलने से, बैठने से, जीना चढ़ने से अपने आप को लाचार पाता है, तब बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। और इंडियन सीट हो तो आदमी सोच आदि निवृत्त होने से भी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। कमर, पीठ और घुटने को स्तंभित करती वात, पुनि पुनि कंपन गात में बढ़े कष्ट साक्षात, व्याप्त वेदना गात्र में शोध रोग उद्भाव, वमन वात कफ जन्य का होता प्रादुर्भाव। तब इस प्रकार की दिक्कत होती है कमर में, घुटने में इत्यादि।
इसके लिए हम एक दवाई अपनी फार्मेसी में जो बनाते हैं, जो कि हर प्रकार के वात रोग में बहुत अच्छा रिजल्ट देती है, मुख्यतः शिलाजीत वटी, रामफल वटी और दशमूल घनवटी। इसके लिए मैं इतना ही कहूँगा, शिलाजीत रामफल और दशमूल घन, भेष जांग भगवंत, दोषज्ञों का कथन है, सेवन वात रोग उपशांत। इनके सेवन से वात रोग में शांति मिलती है। और जब स्थिति बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, बहुत ज़्यादा विकृत होने लगे, तब Ayurveda में कुछ दवाओं में से एक स्वर्ण योग वृहत वात चिंतामणि, जो कि मैं देखता हूं कि किसी भी प्रकार का ऑस्टियोआर्थराइटिस हो या ऑस्टियोपोरोसिस हो, दोनों में अपना रिजल्ट बहुत अच्छा देता है। बहुत कम लोग ऐसे हैं जिनको इसने रिजल्ट नहीं दिया, क्योंकि एक हर चीज़ की लिमिट होती है, लेकिन ये दवा अधिकतर लोगों को बहुत फ़ायदा देती है। मैंने भी इनको वरदवात चिंतामणि के साथ समीर पन्नग, एकांगवीर और प्रवाल पिष्टी इसका सेवन कराया। दिन में दो बार दो दो गोली शिलाजीत वटी, रामफल वटी और दशमूल घन इनका प्रयोग कराया। कोष्ठ शुद्धि रहे इसके लिए रात्रि में प्रवाहिकार चूर्ण। साथ में हमारे Ayurveda के दो प्रसिद्ध क्वाथ हैं, रासना सप्तक क्वाथ और पुनर्नवादि क्वाथ, दोनों की डेढ़ डेढ़ चम्मच एक गिलास पानी में पकाकर छानकर 20 बूंद महानारायण तेल की मिलाकर सेवन कराई और महानारायण तेल की ही इनको मालिश करने के लिए दी। भगवान के आशीर्वाद से इनको बहुत लाभ मिला और आपने देखा काफ़ी हद तक ये स्वस्थ है।
बहुत बहुत शुक्रिया। और कॉलर भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, ये जानते हैं क्या सवाल है उनका।
जी,
हेलो
हेलो।
जी, कौन बोल रहे हैं,
सतपाल जी बोल रहे हैं।
कहाँ से?
मैं पंजाब से बोल रहा हूँ मैम।
बहुत बहुत स्वागत है आपका। वैद्य जी से क्या सवाल करना चाहते हैं?
मैं तो मैडम जी हेपेटाइटिस की शिकायत है, उसके बारे पूछना था, कोई दवाई के बारे में।
जी बताइए, बताइए, सवाल बताइए अपना।
बस यही है, मेरे को हेपेटाइटिस तीन महीने पहले तीन महीने पहले इसे पता चला था, उसके लिए पूछना था मैडम।
आपको हेपेटाइटिस कौन सा है?
हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस कौन सा है आपको?
B B B.
बी।
बी।
आपने उसका वायरल लोड चेक कराया कितना है,
हाँ जी कराया सर।
कितना निकला?
एक लाख अस्सी हज़ार।
ये तो काफ़ी ज़्यादा है। और इसके कुछ कारण हैं, जैसे कि इन्फेक्टेड नीडल लग जाना, दूषित पानी पीना, इन्फेक्टेड नीडल इंजेक्शन कहीं आपको गलत लग गया हो, किसी डॉक्टर ने इंजेक्शन आपको गलत लगाया हो, उसकी नीडल इन्फेक्टेड हो, उसके कारण ये ट्रांसमिटेड हो गई हो, या कहीं आपने गलत पानी पिया हो, या कहीं कोई खाने पीने में तीज दिक्कत हुई हो, या आपका संपर्क किसी गलत जगह हुआ हो, तब इस प्रकार की दिक्कत बढ़ती है।
हाँ जी। हाँ जी।
बहुत अच्छा होगा कि आप दिन में दो बार पुनर्नवा मंडूर और मेदनाशक गोधन वटी और तीसरा आरोग्य वर्धनी, इन तीनों की दो दो गोली दिन में दो बार पानी के साथ सेवन करें। पानी सिर्फ और सिर्फ उबला हुआ हो और कहीं किसी और नलके का पानी ना लें, सिर्फ उबला हुआ पानी पिएं। दूसरा, Ayurveda का एक इस मामले में इस तरह की बीमारी में बहुत ही अच्छा क्वाथ है, पुनर्नवादी क्वाथ। आप इसको पकाकर दिन में एक बार दो बड़ी चम्मच पकाकर छानकर सेवन करें। आपको मैं उम्मीद करूंगा धीरे-धीरे इस बीमारी में लाभ मिलेगा। घी, चिकनाई, खटाई, तले पदार्थ, इनसे आप काफ़ी बचें। बाजार का जंक फूड और तला भुने पदार्थ ये ना सेवन करें, आपको मैं उम्मीद करूंगा निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। दूसरा, त्रिफला भी इसमें बहुत अच्छा कार्य करता है। आप प्रातःकाल दो चम्मच एक गिलास पानी में त्रिफला उबालकर सेवन करें, आपको धीरे-धीरे ये बीमारी कम होने लगेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए जानते हैं क्या प्रॉब्लम है उनकी।
जी।
हेलो
हेलो,
जी, कौन बोल रहे हैं,
मैं प्रेम गर्ग बोल रहा हूँ जी,
कहाँ से?
लुधियाना से।
बहुत बहुत स्वागत है। वैद्य जी से क्या सवाल करना चाहते हैं?
अ, मुझे फिस्टुला की प्रॉब्लम है लास्ट सिक्स ईयर से।
जी, फिस्टुला की।
किसकी?
फिस्टुला।
ओके,
आपको ब्लड तो नहीं आता?
हेलो,
आपको ब्लड तो नहीं आता?
ब्लड आता है जी, अ, रुक जाता है, अ, रुक जाता है, मतलब ये समझ लीजिए कि अगर रेगुलर एक हफ्ता आ रहा है तो उसके बाद तीन दिन के लिए रुक जाता है, फिर आना शुरू हो जाता है, फिर बंद हो जाता है, ऐसा हो रहा है।
और लैट्रिन कैसी है? आपको लैट्रिन कैसी है?
वो ठीक है जी, मुझे कॉन्स्टिपेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं है
अच्छा, अच्छा, बीपी की शिकायत तो नहीं है?
जी। नहीं, बीपी की वगैरह की मुझे और कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे फिस्टुला की प्रॉब्लम है और आंखों के रिगार्डिंग मुझे ग्लूकोमा की प्रॉब्लम है।
आपको फिस्टुला का कारण क्या रहा?
फिस्टुला का कारण ये रहा जी, हम, आ, हिप क्रैक हो गया था, उसका डॉक्टरों ने इलाज किया तो यूरिन में पाइप लगाई गई थी, यूरिन पाइप लगाई गई थी।
ठीक,
वो डेली बेसिस पे उन्होंने चेंज नहीं की थी, वो इन्फेक्शन की वजह से फिस्टुला हो गया।
ठीक, कोई बात नहीं। आप एक काम करें, दिन में दो बार रक्त विकार नाशक और बवासीर की दवा दो दो गोली दिन में दो बार सेवन करें। दूसरा, हम एक तेल बनाते हैं बवासीर के मस्सों का तेल, या वहीं से आप ले सकते हैं जात्यादि तेल। चार से पाँच बूंद आप एनस में अंदर पिच करें, धीरे धीरे फिस्टुला में लाभ मिलेगा, जो ब्लड आता है उसमें भी लाभ मिलेगा। ब्लड या तो कई बार कॉन्स्टिपेशन हो या पीपी भी बढ़ता हो तब भी ब्लड आने लगता है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि ये दिक्कत आपको ना हो। और दूसरा, आपका पेट साफ रहे, इसका विशेष तौर पे आपने ध्यान रखना है। सुपाच्य भोजन आपने सेवन करना है, भारी पदार्थ जंक फूड बिल्कुल नहीं लेना और मिर्च मसाले बिल्कुल त्याग दो। और इसके लिए मैं एक बात और कहूँगा, मूली रस में डालकर नित्य जलेबी खाए, सप्त दिवस सेवन करे, बवासीर मिट जाए। तो बवासीर में, फिस्टुला में आपको बहुत लाभ मिलेगा। आप इस प्रयोग को करके देखें।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी, और मुझे पूरे यकीन है हमारे दर्शक भी बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे होंगे आपके चमत्कारी महा उपाय का। तो अब समय आ गया है जब हमें जाना है, टाटा बाय बाय करना है, तो आपका एक चमत्कारी दोहा हो जाए।
ठीक, आज एक कभी तक तो हमने ये बताते थे कि किस चीज़ को खाने से क्या लाभ होता है, और आज इतना बताऊंगा, दही उड़द की दाल संग, प्याज दूध के संग, जो खावे एक साथ में, जीवन हो बदरंग। यानी कि उड़द की दाल और दही, प्याज और दूध, जो इन चीज़ों को साथ में सेवन करे उसके जीवन में बीमारियों का आगमन शुरू हो जाता है, जीवन बदरंग होने लगता है। इसलिए इन चीज़ों को आपस में सेवन नहीं करना चाहिए।
वैद्य जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए। थैंक यू सो मच, आप यहाँ पर आए और अपना कीमती समय हमें दिया।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, जाने का समय हो गया है। जाते जाते एक बार फिर आपसे यही कहना चाहूँगी कि वैद्य जी की जो टिप्स होती हैं उसमें हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये बता सकते हैं कि कौन सी चीज़ आपको कब नहीं खानी चाहिए, किसके साथ नहीं खानी चाहिए, ताकि बीमारी शुरू ही ना हो। और ये जो उपाय हैं ये आपको ये बताते हैं कि छोटी-छोटी बीमारियों से किस तरह से बचा जा सकता है। लेकिन आप अगर ये सोच रहे हैं कि घरेलू उपायों से आप बड़ी बीमारियों से निजात पा सकते हैं, तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। उसके लिए औषधि लेना बहुत ज़रूरी है। फिलहाल समय हो गया है हमारे जाने का, और जाते-जाते आपसे बस यही कहना चाहूँगी, किसी भी तरह की समस्या के लिए जो आपकी बीमारी से जुड़ी हो या फिर आपके स्वास्थ्य से जुड़ी हो, आप इन नंबर्स पे हमें कॉल कर सकते हैं जो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। अपने सवाल आप व्हाट्सएप या ईमेल के ज़रिए भी हमें भेज सकते हैं। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, Adarsh Ayurvedic, और हमारा फेसबुक पेज आप ज़रूर ज्वाइन कीजिए, Adarsh Ayurvedic Pharmacy. फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त, आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार।
नमस्कार।